कोर्बा में दर्जन भर से अधिक हाथियों कदल शहर के नजदिक पहुंच गया है शहरी शेत्र से करीब 3 किलोमेटर दूर हाथियों का जोनड़ ग्राम सोनपुरी के जंगल में विच्ण कर रहा है हर्धी बजार के ग्राम रेकी से निकल कर हाथी बीती राद यहां पहुंचे जिससे ग्राम इडों के साथ ही वन अमले में हरकम की सित्य निर्मेद हो गई हाथियों के कारण किसी तरह के जन्हानी ना हो इस बात का पूरी तरह से ध्यान रखा जा रहा है सोनपुरी के पास हातियों के पहुंचने के कारण ग्रामिडों में दहश्रत के स्थती देखी जा रही है। और हातियों को देखने के लिए मौके पर लोगों का मजमा लग गया है। सुचना के बाद वन्विभाग की साथ ही पुलिस की टीम भी मौके पर पहुँच गई और लोगों को समझाईश दे रही है ग्रामिडों का कहना है कि इस इलाके में हाथी पहले बार आये है निश्य थे जंगलों के कटने के कारण हाथी भटक कर रियाशे छित्रों का रुख कर रही है जानक से मुलाखात हो गया कुछ डड़ाया भी है और लट पर ले दे के जान बचा के भागा हूं है पुलिस वाले भी आ है और अपना काम कर रहे हैं सभी को भगा रहे हैं कि किनारे में ग्रामिडों की भीड़े देखकर वन विभाग की साथी पुलिस भी काफी परिशान है वन विभाग की टेम मौके पजटी हुवी है और हाथियों की निगरानी में लगी हुवी है वन विभाग का प्रयास है कि हाथे यी शहरी छेत्रों का रुख ना करे इस कारड उन्हें बर्बसपूर के रास्ते जंगलों में ख़देडेने का प्रयास किया जा रहा है विभाग दिकारियों ने बताया कि हाथियों का दल काफी शान्त है और उनके द्वारा किसी तरह का नुकसान नहीं किया गया है बारहाल हाथियों की चहल कदमी पर वन विभाग नजर जमाई हुए है और उनका प्रयास है कि हाथियों को जल्द से जल्द जंगल की तरफ ख़देडा चाए ग्राइंडे से न्यूज के लिए मनोज यादव की रिपोर्ट